आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं किसी भी gov employee के biometric detail को आप कैसे transfer out कर सकते हैं और Transferin कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट से आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। Hello friends, मैं हूं asif और आप देखना शुरू कर चुके हैं digiself tech। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से हाथ जोड़ करके रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पे पहली बार आए हैं और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन जरूर से दबा लेना, क्योंकि आप लोगों के लिए इसी टाइप के इन्फॉर्मेशनल और यूजफुल कंटेंट मैं अपने इस चैनल पे लाता रहता हूं। गाइज, आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि अगर आप किसी भी biometric details को transfer out या Transferin करना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको किसी भी ब्राउजर में यूजर आईडी और पासवर्ड के थ्रू आपको अटेंडेंस की जो डिटेल है उसे सबसे पहले लॉगिन करना होगा। तो आप फायरफॉक्स भी यूज कर सकते हैं, आप क्रोम ब्राउजर भी यूज कर सकते हैं, या जो आपको माइक्रोसॉफ्ट एज है आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन जनरली मैं यहाँ पे क्रोम ब्राउजर यूज करता हूँ, तो मैंने क्रोम ब्राउजर यहाँ पे ओपन कर लिया है। अब देखिए, यहाँ पे क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद मैंने न्यू टैब ओपन किया। सिंपली आपको attendance dot G O V dot in वहाँ पे यू आर एल टाइप करना होगा। लिंक मैं Description बॉक्स में दे दूंगा। उसके बाद एंटर करना होगा। जैसे ही आप एंटर करेंगे यहाँ पे एक पॉपअप शो होगा। इस पॉपअप को आपको हटाना है यहाँ से। उसके बाद यहाँ पे login बटन पे आना है, login करना है। यहाँ पे आपको यूजर आईडी और पासवर्ड एंटर करना होगा और यहाँ पे कैप्चा कोड फिल करना होगा जो यहाँ पे शो हो रहा है। कैप्चा कोड अगर आपको ये समझ में नहीं आए तो यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। सिंपली मैंने यहाँ पे कैप्चा कोड फिल कर दिया है। कैप्चा कोड फिल करने के बाद सिंपली यहाँ पे साइन इन पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे शो हो रहा है प्लीज चेंज योर पासवर्ड, यानी सिक्योरिटी रीजन से कहा जा रहा है कि आप यहाँ पे अपने ओल्ड पासवर्ड को एंटर करके न्यू पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं, जिसमें आप इस टाइप से पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं, जिसमें आपको कैपिटल लेटर भी होगा, स्मॉल लेटर भी होगा, अल्फा न्यूमेरिक फॉर्म होगा और स्पेशल कैरेक्टर भी होगा। लेकिन फिलहाल मुझे यहाँ पे पासवर्ड चेंज नहीं करना है, तो सिंपली मैं यहाँ से डिनाई कर देता हूँ, वापस कर लेता हूँ। अब देखिए, ये मेरा login हो चुका है। अब सबसे पहले हम बात कर लेते हैं किसी भी employee को अगर Transferin करना है तो उसके लिए क्या करना होगा। सिंपली मैनेज employee पर क्लिक करने के बाद अब देखिए यहाँ पे Transferin का ऑप्शन आ रहा है, Transferin पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो भी employee जहां से transfer out किया गया होगा आपके ऑर्गेनाइजेशन के डिटेल पे यहाँ पे आपको शो हो जाएगा। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ अगर नहीं है तो आप यहाँ से सर्च कर सकते हैं। यहाँ पे आप सर्च पे क्लिक करेंगे, उनकी employee आईडी डालेंगे और सबमिट कर देंगे तो यहाँ पे आपको नजर आ जाएगा। लेकिन फिलहाल अभी किसी भी employee का कोई भी यहाँ पे biometric details हमारे पास Transferin नहीं आया है तो मैं आपको करके नहीं दिखा सकता। आप अगर चाहें तो कोई कोड याद है तो यहाँ पे कोड डाल करके आप आराम से उनको सर्च कर सकते हैं। लेकिन सपोज करिए कि अगर आपके ऑर्गेनाइजेशन में कोई एम्प्लॉय थे जिनका ट्रांसफर हो गया है, अब आपको कहा जा रहा है कि उनकी biometric details को transfer out करना है, तो आप transfer out कैसे कर सकते हैं? सिंपली आपको मैनेज एम्प्लॉय पे आना होगा। मैनेज एम्प्लॉय पे क्लिक करने के बाद आप जब मैनेज एम्प्लॉय पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन शो होंगे, जिसमें आपको सिंपली Active employee पर क्लिक करना होगा। अब Active employee पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जो एम्प्लॉय है उनका नेम यहाँ पे आपको शो हो रहा है। अगर इसमें नहीं आ रहा तो आप यहाँ पे टैब टू में जा सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं टैब थ्री में जा सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि इतना डिटेल नहीं करना, उनका कोड आपको पता है, नाम पता है, मोबाइल नंबर पता है, तो सिंपली आप यहाँ से डालेंगे, सर्च करेंगे, उनका नाम निकल करके आ जा रहा है। सपोज करिए कि मैं ले लेता हूँ कि ये एम्प्लॉय है और इनका ट्रांसफर हो गया है, तो सिंपली यहाँ पे डिटेल्स पर आपको क्लिक करना होगा। ये एम्प्लॉय है, आपको समझ में आ गया। और आप देख सकते हैं कि इनकी डिटेल्स पूरी आपको चेक करनी होगी, कहीं गलती से किसी और एम्प्लॉय का आप अगर वहाँ पे biometric detail तो नहीं transfer out कर रहे हो। अब देखिए आपने पूरे वेरीफाई कर लिया, अब यहाँ पे ट्रांसफर लिखा हुआ है, सिंपली आप ट्रांसफर पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे जिन जोन से ऑर्गेनाइजेशन में आपको ट्रांसफर करना होगा उस ऑर्गेनाइजेशन को यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। जब आप ऑर्गेनाइजेशन डिटेल सेलेक्ट कर लेंगे तो आपको यहाँ पे रीजन लिखना होगा। रीजन लिखने के बाद आप सबमिट पर क्लिक करेंगे और ये जो biometric detail है ये transfer out यहाँ से हो करके ये सेंट्रल काउंसिल ऑफ होम्योपैथी यानी सीसीएच में transfer out हो जाएगा, या जो भी ऑर्गेनाइजेशन है जहां भी आप ट्रांसफर करना चाहते हैं यहाँ पे आप वो सेलेक्ट कर लेंगे और वहां पे आप रीजन लिख करके सबमिट कर देंगे। यहाँ से biometric details transfer out हो जाएगा। फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आज की वीडियो पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल लगी होगी। फ्रेंड्स अगर आज की वीडियो पसंद आई, अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी तो प्लीज मेरे इस वीडियो को लाइक कर दें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना, क्योंकि आप लोगों के लिए इसी टाइप के इन्फॉर्मेशनल और यूजफुल कंटेंट मैं अपने इस चैनल पे लाता रहता हूं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपनों का बहुत बहुत ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद।